हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो जैसा कि आप सबों को पता है कि हमारा देश आज़ाद हुए 75 वर्ष का हो चुका है और हमने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को आज़ादी पाया था। लेकिन क्या आप सबों को पता है कि भारत में जब भारत हमारा देश संपूर्ण रूप से आज़ाद हुआ था तो उसमें एक ऐसा जिला है, भारत का एक राज्य है, उसका एक जिला है जो भारत, जो पूरा राष्ट्र आज़ाद होने से पहले ही वो भारत राष्ट्र आज़ाद होने से पहले ही वो जिला आज़ाद हो चुका था। मतलब कह सकते हैं भारत का सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला। तो आज के वीडियो में हमने जा, आज हम जानेंगे कि वो कौन सा जिला है और उस जिला की कहानी क्या है आज़ादी के वक्त की। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले जो वीडियो में नए हैं, जो चैनल में नए हैं, वे लोग चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबों को मिलता रहता है। और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि वीडियो का हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो चलिए शुरू करते हैं और आज हम जानेंगे भारत का सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला कौन है। तो जैसा कि अभी मैंने इंट्रोडक्शन के माध्यम से बताया कि हमारा जो देश है वो आज़ाद हुए हो आज़ाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। इसके बाद भारत दुनिया का सबसे बड़ा एक लोकतांत्रिक देश भी बन गया था। हालांकि यहाँ तक पहुँचने में भारतवासियों को लंबा संघर्ष करना पड़ा। इस बीच कई वीर सपूतों को अपने प्राण न्योछावर भी करने पड़े, जबकि स्वतंत्रता सेनानी लंबे समय तक संघर्ष करते रहे। इसके अंत में भारत को आज़ादी मिली। मतलब बहुत सारे सेक्रीफाइस करने पड़े हमारे देश के लोगों को आज़ादी पाने के लिए। हालांकि क्या आप जानते हैं कि भारत को, भारत के आज़ाद होने से पहले भारत का एक ऐसा जिला है जो भारत आज़ाद होने से पहले ही आज़ाद हो चुका था। तो आपको बताते हुए मैं आप सबों को बताने जा रहा हूँ कि वो जो जो जिला है वो और कहीं नहीं, हमारे उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश राज्य का एक सुंदर सा जिला है जो सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला बना था। तो इस स्लाइड में हम लोग जानेंगे कि कौन सा जिला है। तो जैसा आप सभी को यहाँ पे फोटो देख रहे हैं, बलिया। तो जी हाँ, जो उत्तर प्रदेश का जो जिला है एक बलिया नाम का, वो सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला था। और वो जो जिला है वो 19 अगस्त 1942 ईस्वी को आज़ाद हो चुका था। जब पूरे देश में भारत छोड़ो आंदोलन चलाया जा रहा था, उस वक्त 19 अगस्त को हमारा जो जिला है, बलिया जिला जो है उत्तर प्रदेश में स्थित यह जिला है, वो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले 19 अगस्त 1942 ईस्वी को आज़ाद हो चुका था। मतलब भारत का एक ऐसा जिला है जो भारत देश आज़ाद होने से पहले ही वो जो जिला है वो आज़ाद हो चुका था। तो याद रखिएगा इस डेट को, 19 अगस्त 1942 ईस्वी को उत्तर प्रदेश का एक जिला जिसका नाम बलिया है वो सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला बना था। तो इस स्लाइड में हम लोग जानेंगे कि जो बलिया जिला है वो आज़ाद इतना जल्दी कैसे हो गया। पूरा देश तो आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन यह 19 अगस्त 1942 को ही आज़ाद कैसे हो गया? तो इन सारी बातों को इस स्लाइड के माध्यम से हम लोग जानेंगे। तो मुंबई की राजधानी आप सभी को जानते हैं, माफ़ कीजिएगा, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। तो बात है सन 1942 का और तारीख था 9 अगस्त था, ठीक है, 1942 को। तो उस वक्त महात्मा गांधी ने मुंबई में एक अधिवेशन कराया था और देश में क्रांति को तेजी से फैलाने के लिए उन्होंने लोगों को जागरूक किया और उसी वक्त उन्होंने 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन को चालू कराया और करो या मरो का नारा भी उन्होंने इस आंदोलन में ही दिया था। और इसी दौरान जब मुंबई में अधिवेशन हुए 9 अगस्त 1942 ईस्वी को, तो इस कड़ी में ही उत्तर प्रदेश के एक बलिया नाम का जिला है और इसी जिला में, इस जिला में भी ये जो 1942 का जो आंदोलन था उसका शंखनाद शुरू हो चुका था, ठीक है। अब ब्रिटिश सरकार ने बलिया के चित्तू पांडे, ठीक है, इस नाम को याद रखिएगा, बलिया के ही चित्तू पांडे नाम के एक व्यक्ति हैं और उनके साथ में कई स्वतंत्रता सेनानियों को जेल में रखा गया था। चित्तू पांडे जो हैं वो एक स्वतंत्रता सेनानी थे और साथ में कई सेनानियों को भी जेल में रखा गया। इसके बाद जब उनको जेल में रखा गया तो उसके बाद स्थानीय लोगों ने 9 अगस्त की शाम को जिला जो कारागार था, ठीक है, जो जिला का कारागार था, जेल था बलिया का, तो उसके बाहर में लोग इकट्ठा हो गए और अपने नेताओं को रिहा करने की मांग करने लगे, ठीक है। जैसा आपको ये नाम याद रखना है, चित्तू पांडे। चित्तू पांडे कौन थे? एक स्वतंत्रता सेनानी थे, एक नेता थे जो स्वतंत्रता संग्राम में कूदे हुए थे और उनके कई ऐसे सहयोगी थे जो उनको रिहा करने की मांग कर रहे थे। और 9 अगस्त को जो जिला का कारागार था उसी के बाहर में लोग खड़े थे।
तो उस वक्त में जब लोग जेल के बाहर खड़े थे और मांग कर रहे थे उनको रिहा करने का, तो उस वक्त पे जिला अधिकारी जो थे वो जगदीश्वर निगम और पुलिस अधीक्षक रियाजुद्दीन मौके पर पहुंच गए। जब यहाँ पे लोगों का मांग किया जा रहा था उस वक्त पे जो उस वक्त के तत्कालीन जिला अधिकारी थे जगदीश्वर निगम और पुलिस अधीक्षक जो थे रियाजुद्दीन जो थे, वे मौके पर पहुंच गए और जेल में बंद आंदोलनकारियों से मुलाकात की और उन्हें रिहा भी कर दिया गया। माने चित्तू पांडे को और उनके जितने भी सहयोगी थे, जितना भी स्वतंत्रता सेनानी थे, उन सबों को भी रिहा कर दिया था। तो इसके बाद जिले के सभी सरकारी कार्यालयों को चित्तू पांडे, राधे मोहन और विश्वनाथ चौबे के नेतृत्व में लोगों ने तिरंगा झंडा फहरा दिया था। मतलब जितने भी सरकारी कार्यालय थे, ठीक है, जितने भी सरकारी दफ्तर थे, ऑफिस थे, कार्यालय थे, ये सारी एक ही बात है, पर वहाँ पे चित्तू पांडे, राधा मोहन और विश्वनाथ चौबे के द्वारा उनकी अगुवाई में हर एक कार्यालय में, सरकारी कार्यालय में तिरंगा झंडा को फहरा दिया गया। और 19 अगस्त 1942 को यहाँ के लोगों ने भारत के इस जिले को स्वतंत्र घोषित कर यहाँ ब्रिटिश सरकार के समानांतर स्वतंत्र बलिया प्रजातंत्र सरकार का गठन भी उन्होंने कर दिया। चित्तू पांडे, राधा मोहन, विश्वनाथ चौबे, ये तीन जो हैं उनके नेतृत्व में ये घटना घटी। और 19 अगस्त को, 19 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी को यहाँ के लोगों ने बलिया जिले को स्वतंत्र घोषित किया और बलिया प्रजातंत्र सरकार का गठन भी उन्होंने कर दिया। तो इस तरह से हम लोग देख पाते हैं कि जो बलिया जिला है वो किस तरह से अपने आप को स्वतंत्र कर लेता है। लेकिन ये बात अंग्रेजों को हजम नहीं होती है और उन्होंने, अंग्रेजों ने फिर से कब्जा करने का योजना बनाया बलिया जिले पर, ठीक है। और अंग्रेज तो ऐसे शांत बैठने वाले थे नहीं और वे लोग अगर वे हारते हैं तो वे उनको बहुत ही खराब लगता है और वे और भी उलटफेर करने की बातें योजना बनाने लगते हैं। तो यहाँ पे जब आपने यहाँ पे देखा चित्तू पांडे, राधा मोहन और विश्वनाथ चौबे के द्वारा बलिया जिले को घोषित किया गया स्वतंत्र, लेकिन अंग्रेजों ने फिर से बलिया जिले पर कब्जा करने की कोशिश की, ठीक है। और इसी कड़ी में ब्रिटिश गवर्नर जनरल वहाँ के जो थे ब्रिटिश गवर्नर जनरल हैलेट ने वाराणसी के कमिश्नर नेदर सोल को भेजा, ठीक है। कहाँ भेजा? बलिया में भेजा वाराणसी के कमिश्नर को। नेदर सोल नाम था कमिश्नर का, उनको बलिया भेजा गया और जहां उन्होंने अपने सिपाहियों के साथ गोलियां चलाकर 22 अगस्त की रात को ही थाने और सरकारी कार्यालयों पर कब्जा करना शुरू कर दिया था, ठीक है। तो उस वक्त में जो ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे हेल, हैलेट ने थे, उनको उन्होंने आदेश दिया वाराणसी के कमिश्नर नेदर सोल को, और वहाँ के और उन्होंने बहुत सारी गोलियां चलाई और 22 अगस्त की घटना है, 22 अगस्त 1942 ईस्वी को राथी को थाना को सरकारी कार्यालयों पर उन्होंने कब्जा भी कर लिया था। और यहाँ पे जो स्थिति थी वो काफ़ी गंभीर हो चुकी थी और वहीं पर देखकर, इन्हीं गंभीर बातों को देखकर प्रयागराज, ठीक है, जो उस वक्त इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, तो प्रयागराज से लेफ्टिनेंट मार्क्स स्मिथ भी वहाँ पहुँच गए स्थिति को संभालने के लिए। और ब्रिटिश हुकूमत के तहत सभी कार्यालय, सरकारी कार्यालय, थाना, तहसील पर अपना कब्जा शुरू कर दिया। माने अंग्रेजों ने फिर से कब्जा करना शुरू कर दिया। इस प्रकार सितंबर से पहले सप्ताह में कई लोगों के शहीद होने के बाद ब्रिटिश हुकूमत ने फिर से बलिया जिले को अपने हुकूमत के तहत अधीन कर लिया और चित्तू पांडे समेत अन्य आंदोलनकारियों को फिर से जेल में डाल दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं कि चित्तू पांडे, राधा मोहन, इन सारी बात, इन सारे व्यक्तियों के, इन सारे आंदोलनकारियों के नेतृत्व में बलिया जिले को 1942 ईस्वी में 19 अगस्त को आज़ाद घोषित किया। लेकिन 22 मतलब सितंबर महीना आते आते, ठीक है, सितंबर महीना आते आते फिर से अंग्रेजों ने बलिया जिले पर फिर से हुकूमत बना लिया और जितने भी आंदोलनकारी थे, चित्तू पांडे समेत बहुत सारे आंदोलनकारियों को फिर से जेल में डाल दिया गया। तो इस तरह से बलिया जिले सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला बना था, लेकिन कुछ महीने बाद, एक महीने के बाद ही सितंबर महीना में ही फिर से बलिया जिला को गुलाम बना दिया गया। अपने हक, फिर से ब्रिटिश सरकार ने अपने हुकूमत पे ले लिया। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले आज़ाद होने वाला जिला अगर पूछा जाता है अगर आपसे, तो आप बलिया ज़िले को कह सकते हैं, क्योंकि वही एक ज़िला है जो सबसे पहले स्वतंत्र घोषित किया गया, स्वतंत्र प्रजातंत्र बनाया गया। इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए भारत का सबसे पहला आज़ाद होने वाला जिला कौन हुआ? उत्तर प्रदेश राज्य का बलिया जिला। ठीक है, तो ये सारी बातें थी। तो चलिए इसी बात के साथ आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूँ। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, यही आशा के साथ मैं मिलूंगा मिलूंगा फिर से एक नए वीडियो के साथ, एक बहुत ही रोचक बात के साथ। तो आप लोग ज़रूर से इंतज़ार कीजिए मेरे नए वीडियो का। तो वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। मिलते हैं जल्द। बहुत बहुत धन्यवाद और समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।